इसका जो industrialist पूरी बात का perspective है, neutral perspective वो उन से जानेंगे Mr. Zishan Merchant हमारे साथ मौझूद है, financial taxation expert है लहाजा पूरी बात के जो financial aspects है वो भी उन से बात की जाएगी और in account लिए जाएंगे while drawing the conclusion of the discussion Ambassador Jamil Ahmed, former सफीर रह चुके हैं, पाकिस्तान के, former सफीर है लहाजा उनका भी जो सिफार्थी पहलु है, इस बात में शामिल कर रखेंगे And last but not the least at all, Mr. Atiq Siddiqui हमारे साथ तश्रीफ फरमाए Analyst है आप, लहाजा आपका तज्जिया भी जो है वो in account लिया जाएगा पूरी बात को, पूरे discussion को to a conclusive end draw करने में Very grateful to all the panelists here in the studio's जो हमारे साथ मौजूद है Dr. Begg से आगास करते हैं Dr. Begg बताईएगा, काफी चीज़ें इस वक्त हमें in account ले रहे हैं सबसे पहले तो पाक चीन दोस्ती और इसके बारे में मुख्तिलिफ जो pictures फेंट की जाती है उसके बारे में पहले बता दीज़ेगा, आपको क्या लगता है, कि ये चीज़ें क्या उतनी ही positive है amidst all the positivity, अगर कोई cautions हैं, तो हम उनको कैसे cater कर सकते हैं देखें, पहली चीज़ तो यह है, कि ये सवाल मैं जादा समझा नहीं कि हमें कोई doubt नहीं होना चाहिए, चाइना के साथ, जो हमारी दोस्ती है, इस all time tested friendship है और अब उसके साथ-साथ हमारे economic relationship भी जो तेजी से बढ़े हैं और जिसकी एक खुबसूरत मिसाल CPAC है, चाइना-Pakistan एकनॉमिक औरिडर और ये मनसूबा win-win situation है चाइना के लिए भी पाकिसान के लिए और इसी लिए इन दोनों ममालिक ने इसको बड़ा heart and soul के साथ इसको लेके चल रहे हैं चाइना की इसमें जो मफदात हैं वो other than उनकी जो logistic time है Western सूबे से Europe, Middle East और आगया free तक जाने का वो वाया गवादर one third रहा जाता है cost भी one third रहाती है plus politically उनका एक national security point of view से भी कि हमरोज में अमरीकी बहरी है कि एक presence बड़ी strong है और उनकी 80% तेल वहाँ से आता है और वो कभी भी उसमें disturbance हो सकता है लहादा वो चाहते थे कि कोई ऐसे जगह से ये इंपोर्ट किया जाए तेल वरा और एक्सपोर्ट किया जाए जहां पर इस तरह का disturbance का कोई खच्चा ना हो तो ये तमाम चीज़ें दोनों ममालिक के लिए है आइडिली सूट करती है और हमने चाइना में हमने इसमें सरमायकारी करी है सरमायकारी के भी दो इसे हैं एक निजी शोबे ने आपस में की है जो 34 अब डालर है इसको मैं क्लियर कर दूँ ये ना कोई लोन है ना अगें सब्सक्राइब गारंटी है ये alternative energy के मनसूब है जैसे हमारा गूरूप है उसने भी Chinese गूरूप के साथ या CDC के साथ या IFC जो International Donor agencies है ये Chinese bank है ICBCI bank उन्होंने finance कर रहा है as a collateral जो project itself तो इसमें तो ये जैसे हम प्रक्रिया लगाते हैं बेल्कुर बारा मिलियन डालर बारा बिलियन डालर जो है वो infrastructure के गौधर पोर्स के जो project है वो एक easy credit है यानि चाइना ने हमें 2% के उपर असान शर्त के उपर ये करजा द होती है वो दाप पर दुनिया में देता है easy credit वो condition पर अपला ही होती है तो वो उसके ताहत यहां पर पाकिसान में सरमायकारी कर रहे हैं और अब वही अमांट बढ़के 52 billion dollar 56 हो गया है क्योंकि सूबे के जो chief minister गहे थे उनकी छोटी-छोटी reservation थी और चाइना ने एक बहुत ह कि खुचदिली के साथ चारों सूबों के chief ministers के जो इजाफी मनसूबे थे उनको भी इसमें कॉप कर ले जिसमें कराची में circular railway रहा रखी है तो अब तो 56 billion तक यह पहुच गई है और उस पर तमाम सूबों के chief minister बड़े खोश हैं उनके खाशाद जादा तर जो हैं वो दूर ह गए हैं लेकिन मैं फिर एक बात के बात को आगे बढ़ाँ को कि इसको हम किसी सूबे का मनसूबा या किसी ये एक national मनसूबा है और बलके national से भी जब आके निकलता है तो ये regional मनसूबा है या जो मुमालिक के तर्मियान जो मनसूबा है जिसको आप game changer कह रहे हैं वो game changer region और मुमालिक के लिए उन्हों प्रमियारी आड़ा जान आटा पर गूही बाना होगा जब हम इसको देखते हैं कि यह सड़क हमारेंसे कम से गुजर रही है और उतर से जादा गुब तो रही है तो पाकिसान से गुजर रही है गुजर तो रही है यहां से वो cargo जाएंगे जो Central Asian और China ने प्लान किये हैं, अच्छाँ अब सवाल यह है कि इसमें हमें अपनी जम्मधारियां निवानी है China ने अपनी जम्मधारियां निवानी हैं मैं जब आपकी तरफ आ रहा हम हमारी जम्मधारियों में यह है कि हम timely implementation अब उस project करें, हम security को यकीनी बनाएं, law or situation को यकीनी बनाएं, हम political stability को यकीनी बनाएं, सियसी अस्तकाम मुलक में हो, जिससे ये चीज़ें smooth flow लोगती हैं, transparency को बनाएं, corruption के इसमें आस पास के हमें नहीं नहीं नजर आएं, और जो भी procurement हों, सब कुछ हों, वो international जो एक तरीके वकफे फंड दे रहे हैं, technical know-how हमको दे रहे हैं, सबसे बड़ी बात यह हैं, और साथे साथ चाइना ने हमको security में भी मारी मदद कर रहे हैं, अभी दो जहाज नहीं नेवी के हमको दिये, गौदर के coastal line को security फ्राम करें के लिए दो जहाज और पानी के उनके आ रहे हैं, तो यह बहुत ही latest, sophisticated जहाज हैं कि जो दे रहे हैं, इसी तरह और जग़ों में भी, by air भी, और हमारी जो task force बनाईए security की, जो major general के embed में आती है, मतलब उनकी निकरानी में आती है, यतना high level है, तो उसमें सब मिल के ये कर रहे हैं, क्योंकि इस प्रोजेक्ट में हमें भी पता day one से और चाइना को भी पता day one से कि बहुत सारे ऐसे मुलक हैं जो खुश नहीं है, कुछ हमारे प्रॉसिम मुलक ऐसे हैं, जो इसको रोखना चाहेंगे खलक टामिया पनाए जाएंगे और law and order की situation खराब तर करने की कुशिच करेंगे बलोच इस्ताम को भी वो इस्तिमाल कर सकते है अमरीका की नराजगी भी हो सकती है अमरीका के long phase भी हमें देखना पड़ेगा लेकिन हमने, दोनों ने हाथ में हाथ डालके अंडर्सेंडिंग के साथ सीपैक को कम्प्लीट करके हमने और दुनिया को एक मैसिज हमने दे दिया है कि 250 कंटेनर का एक कारगो जो चैना से निकला था और वो बेस्टन सूबे से बलोचिस्तान के राज़ते जिसको लोग करते थे यहां तो सेक्यूरिटी नहीं है यहां से कैसे जाएगा वो वहीं से कारगो निकला और राधारी से होता हुआ गौदर पोर्ट से जिस दिन सेल किया वो एक लिटमस टेस्ट था वो लिटमस टेस्ट था जिसने एक मैसिज दुनिया को दिया कि जो हम चीज़ बता रहे हैं या करने जा रहे हैं वो प्रैक्टिकली मुम्किन है और वाइबल है और हमने करके दिखाया है जिसमें मैं कौम को मुबारिक बात प्रिश करता हूँ इस हकूमत को भी कि जिस तरह से वो इस मनसूबे को अपनी तरजीह हाथ में उन्होंने शामिल करा अब ही हम पर है कि इस तरह कि गलत पहिमिया गलत बियान गलत कमेंट जिससे कोई और तासूर इस एहम मनसूबे कर जाए जिसको टॉनिश कर सकता है उससे हम गुरेस करें वो तो एक बात हो गई लेकिन हम जब आपकी बात से में इंटर्प्रेट कर पाई हूँ कि बेकॉज ओस सीपेक क्योंके सीपेक हमारे लिए इतना इंपोर्टन था तो उसकी वज़ा से दीगर सारे फैक्टर उस तरह बहेव कर रहे हैं जिस तरह से अभी हमें नजर आ रहे हैं इसको बाकी कंपाउंड करके इस चीज में समझा जाए या समझा जाए के सीपेक बीइंग रीजन वो बाकी चीजों की वज़ा बना है इतना बड़ा प्रजक्ट मुरा है उसके रिप्रकेशन तो आप ज़रूर जहें में रखें जिस तरह बना है उनको और कम करके बना है इसकी एक फैनाशल कॉस्ट भी है पता है कि हम जब इसकी बात करते हैं भी रीसिटली भी बात काफी की जा रही है कि इंपोर्ट फॉर दे मशीनिरी जो सीपेक में लगने जा रही है उसकी बज़ा से हमारा ट्रेड डेफिसिट भी वाइटन हो रहा है ये भी चीज़ें हमारे सामने हैं लेकिन पिर कहते हैं कॉंसिक्वेंटली वो क्योंकि हमारे ग्रोथ में रिफ्लेक्ट करेगा ग्रोथ होगी आपने अगर देखा हो के कुछ अरसे पहले फेबरिरी या उससे थोड़ा अरसा पहले FBR ने दो ऐसारों इस्यू किये थे जिसमें वो मशीनरी जो सीपेक के लिए इंपोर्ट हो रही है उस पे किसी किसम का कोई टैक्स नहीं है ना income tax है ना sales tax है और जो Chinese आके companies यहाँ पे इंकोर्परेट करेंगे उनको 25 साल की tax exemption दी है तो वो जब आके यहाँ पे business अपना लगाएंगे यह जो भी आके investment करेंगे उससे जो भी वो earnings करेंगे, पाकिस्तान की taxation पे उसका कोई impact नहीं आएगा, पाकिस्तान के tax revenues पे उसका कोई contribution नहीं होगा, यह तो इसकी एक downside है, क्यूंकि हमने 20-25 साल की, सिरफ उन companies को जो Chinese companies होगी, not Pakistani companies, which is another fact which I do not understand, that अगर पाकिस्तानी कोई उस जोन में कंपनी लगाने जा तो वो क्यों tax दे, और वो ही चीज आके चाइना आके लगाए तो उसे क्यों tax exemption है 25 साल की, that beats me. यह बात FPCI के प्लाटफॉर्म से भी उठाई गएगे, this is a demand from their platform. Yes, it should be equal opportunity for everyone, we should not give preference to anybody because if they will not contribute in your economy whatsoever, a single penny, then how do you expect your tax revenues to grow, then you will impose more taxes जो आपकी existing tax base है, आप अपने उन्ही लोगों को जो इस सक्ट frustrated nation के तोर पे, जो frustrated taxpayers का मैं वर्ड यूज करता हूँ, कि जिनके उपर आप मुस्तकिल taxes का अंबार लगाते जारें, उन्ही को हाट प्रेस करेंगे आप, in the form के आप refunds नहीं देते, in the form के आप उन्ही के audits करते हैं, आप उन्ही को penalties लगाते, तो this kind of an attitude has to change, we have been seeing this over last 4-5 years, कि आप tax base बढ़ाते नहीं, जो एक 10 लाग लोगों का आपके पास tax net है, उसी पे मजीद आप taxes लगाते, पेनल्टीज लगाते, तो यह जो अप्रोच है, इसको किसी तरीके से change करना होगा, अगर आपको economically viable होना है, क्योंकि अगर आप tax base में लोगों को नहीं लगा आएंगे, तो आप electricity में tax बढ़ा देंगे, आप telephone में tax बढ़ा देंगे, आप indirect taxes बढ़ाते चले चाहिए, यह तनी बास समझ आई, एक के perception यह भी हम देखते हैं, कि जो taxpayers हैं, those in the tax net या जो filers हैं, वो ही encourage करते हैं non-failers को कि आप जी filer ना बने, otherwise you will face the music, यह बात है, यह चीज आप agree करेंगे? क्योंकि यह पॉसिबल नहीं, क्योंकि हर कंपनी इसक विदोल्डिंग एजन्ट है, तो उसको tax काटना है, अब वो उस बंदे के नाम से tax काटता है, अब सवाल यह पैदा होता है, वो रिटन भरे या नहीं भरे, tax हम काट रहे होते हैं, तो यह चीज एब्सॉप करना थोड एक्स दे दीजे, we will not ask you anything, so this is something which is a regressive for the nation, आप temporarily तो tax revenues को collect कर लेंगे, और आपका tax targets भी पूरे हो जाएंगे, लेकिन in the long run, this is going to hurt you very badly, लेकिन वही बात है कि अगर यह इतनी नेगिटिव चीज है, तो फिर tax जो non-failers है, वो इसके खिलाफ प्रोटेस्ट भी करते हैं, अग आपके FBR के पास जो इस तक हम पिछले बहुत सालों से जो एक चीज़ कहते है, capacity है, टैक्स बेस को बढ़ाने के लिए, will नजर नहीं आती है, enforcement का जो हमारा division है, मेरे खाल से उसको बहुत जादा काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि आप, बड़ी देखे, simple, मैं बहुत simple, आस लेंगविज में कहता हूं, कि एक दाइरा है, इसमें पचास लोग काम करते हैं, अब उस पचास लोगों का अगर मुझे पता है कि यहां पचास लोग काम करते हैं, अब उस पचास लोगों काम करते हैं, अब उस पचास लोगों काम करते हैं, अब उस पचास लोगों काम कर तो हमें अपनी अप्रोच को जो है थोड़ा सा बदलने की ज़रूरत है and at the same time अगर हम किसी को कंसेशिंस दे रहे हैं तो उसमें डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए CPAC बिल्कुल सही वो वाली बात, I am sure ये इनकी प्लाइफ़ोंच एक रीजनल चेंजर है not even हमारे मुल्क के लिए गेम चेंजर नहीं है कि रीजन के लिए गेम चेंजर है लेकिन उसके साथ-साथ ये नहीं हो कि हम 10 years down the road जाके गए कि यार हमें तो नुकसान हो गया से कहीं ये नहीं हो जाए तो कि आप मराद तो दे रहे हैं आप एक सर्टन सेक्टर को हर किसम की इंसेंटिव भी दे रहें लेकिन उसका डाउंसाइट क्या है क्या हमने उसको गेज किया या नहीं किया हम प्लस तो हर रोज डिसकास कर रहे हो थे तेलेवेजन चैनल पे यहार टॉक शोस में कि दिसकास हो रहता कि सीपक के आने से यह यह चीज पॉसे जाएंगे I agree to that but have we discussed the cons we have discussed the pros of CPAC क्या हमने cons के ओपर देखा है I may be wrong in my judgment but यह चीज़ें जो आ रही है नजर वो एक एक सर्टन सेक्टर के लिए फाइदे मंद है और पाकिस्तानी बिजनस्मेन के लिए नुखसान देखा है Local, Local Industries, Domestic Industries के लिए क्या किया जा रहा है यह एक valid demand है जो के रखी जा रही है even from the business side or from the industrialist perspective इसके उपर भी मजीद बात करना ज़रूरी होगा Ambassador साब when we talk of Park-China ties हम CPAC को तो in account लेते ही है लेकिन इसके अलावा ये तालुकात और रवाबिद बाकी सारे fronts पे भी extend होते वे नजर आते है and then इसी तमाम सिनारियों में कुछ और इसके अलावा statements भी आती है Ambassador शर्फ जांगीर काजी की जो अब statement है उसको आपके सुम्रे में लेते हैं पराहे में consider करेंगे लेकि इसको एक पराहे में समझना जादा जरूरी है इस वक्त दुनिया की खदोखाल बहुत change हो रहे है global politics में बड़ी तबदील आ रही है और बात हुई है काफी मफसल तरीके से मफसल अंदाज में CPAC के हवाले से उसको मैं वहीं छोड़ता हूँ क्योंकि उसमें सहरा में तक्रीबन गुफ्त को हो चुकी है उसमें से जो उसकी खदोखाल मजीद रहती है उसमें जरूर को थोड़ी सी रोशनी डालूँगा आपने इस पूरी खिते को देखना है in totality और in totality इस तरह देखें कि अभी एक strategic competition यूएस और चाइना में क्या है लेकिन एक तरफ तो चाइना यूएस सबसे बड़े एक तिजारत आपस में करते हैं छे सो चालिस से चालिस से 636 के करी बिलियन के करीम उनका एक्सपोर्ट है पूरी economy dependent है चाइना की काफी हद तक अगर उनके जो अमेरिका के साथ trade relations है अमेरिका की बहुत सारी चीज़ें मुंसरे कोने के साथ है हाला कि अमेरिका के trade deficit कोई 300 billion के तरफ है लेकिन उसको हम एक मिन्ट के इधर छोड़के अगर हम यह तीन चार इशारे देखके और फिर उसमें गुफट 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 होड़ी सी करें तो बहुत अच्छा रहेगा इस वक्त अमेरिका ने एटलांटिक ओशन से अपने बहरी बेड़े शिफ्ट करके पैसिफिक ओशन में लिया है जहर उसके कोई बारह के करीब बेड़े हैं जिसमें से नौ के करीब इस वक्त पैसिफिक ओशन में लेके आगए इसकी कोई वज़ा होनी चाहिए ना इसकी वज़ाई यह है कि वो अपनी मिलिटरी माइट से जो एकनॉमिक माइट है चाइना की उसको चेक में रखना चाहते हैं क्यों रखना चाहते हैं इसलिए कि चाइना क्योंकि अपनी एकनॉमिक माइट इस वक्त दुनिया का चाइना जो है नंबर वन कंट्री है जो के जिसने के manufacturing के लिहाज से number one country हो गया और उसके लावा trade के लिहाज से भी बहुत आगे है लेकिन वो क्यों चेक में रखना चाहते हैं कि unless जो बड़े powers हैं उनके पास कोई leverage ना हो तो बहुत सारी चीज़ें अपनी उनको मनवाने में दिश्वारी होती है तो उसकी वज़े से क्योंकि आपका oil काईटी 5% जो सारी की सारी रस्तगाई हैं चाइना में इस वक्त तक CPAC बन जाएगा तो बाद दूसरी हो जाएगी जब उसकी implementation हो जाएगी इस वक्त तक उसकी सारी रस्तगाई state of farmers, Indian Ocean, Pacific से होके सीधा मलाका, state of मलाका याने कि तो साथ चाइना शीए अब उस सिलसले में एक बन गया है ग्रूप जो के string of alliance कहलाता है जिसमें साथ कोरिया है, जापान है, फिलिपीन है और तिन चार कंट्री है दूसरा जो चाइना ने बनाया है वो string of pearl है और ये सारे मुखतलिफ जगों पर अपनी अपनी सारे बहरी अड़े तो खर जहर नहीं किया उन्हों ने, लेकिन उन्हें ने अपनी फैसलिटीज क्रियेट कर रहे है लेकिन अल्टीमेटली उसका strategic aim ये भी है और उसकी वज़ाई ये है कि ये अपनी जो repositioning दोनों ताक्तें कर रहे हैं ताके वो एक दूसरे के economic मफात को disturb नहीं कर सकें इसलिए वो repositioning कर रहे हैं हलाके इन दोनों countries का, US और चाइना का, आपस में भी इतनी ज़ादा हम आँगी है तो कि टरम्प ने आके का है कि जी हम दोवरा negotiate करेंगे अपने trade agreement को चाना के साथ क्योंकि हमारा trade deficit बहुत जादा है वो तो चले, उनका हक है अमेरिका का लेकिन उसके लिए जहरे बड़े उसकी और बहुत सारे पेचोखाम होती है कि कि कितना time लगेगा, कितना सा लगेगा उस तमाम चीज़ों को करने में टरम्प को अब आज आ जाते हैं कि इसके हमारे जाधी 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 रश्रफ साब ने जो आज का बयान दिया है वो एक बयान उने ने थोगा से generalized किसम का बयान दिया है और generalized बयान में जो कहते हैं कि चाईना को की भी एक limit है ठीक है मान लिया और फिर वो कहते हैं कि एक Eqilibrium disturb नहीं होना चाहिए उन rush बात कि नहीं है कि Eqilibrium जो है हमारा trade का और हमारी जो आगे strategic interest है उसका disturb उसमें कोई disturb नहीं होना चाहिए और उन्होंने एक्तमार किया है बिट्वीन दे लाइन के ऐसा होने का इमकान है तो इसकी वज़े से थोड़ी सी एक डिबेट ये जनरेट हो गई ये आज मैं समझता हूँ जातर चैनल्स पे भी ये डिबेट आज चलेगी तो यह भी हम जब गुफटगू कर रहे हैं उसमे भी मर्चन्ट साब ने जिकर किया कुछ रिजर्वेशन का जब भी इस किसम की एग्रिमेंट्स होती हैं उसमें जरूर कुछ ना कुछ उसमें होते हैं कुछ गिदू और कुछ लेवाली बात होती है तो उस सिल्सले को भी अगर देखा जाए कि हम उनके साथ जो चाना के साथ इस वकत जिकाजी जावेद अश्रथ साहब ये अपने बियान में किया है, तो कि अज और ँम ने स्टेडिजिक सिंटर में असनाबाद में बात की है उन्होंने तो उसमें न सिर्ब उन्होंने बात की है कि अमेरिका जो री पॉस्चरिंग कर रहा है उससे पाकिस्तान को फैदा नहीं होगा इस किसम की बाते आच चली चलें वह तो डिबेट थी अब फैदा और नुकसान अभी तो नहीं हम इसको कर सकते हैं यूर्पेन यूनियन और यूएस के इस वक्त कोई यूएस ने फॉर पीरियड है इस टाइम पीरियड में हमें अपने डिप्लोमेस्टी को बहुत ज़्यादा फास्ट पेस्ट पर लाके अपने अपनी उस स्पेस्ट को हमें कवर करना चाहिए कि हमारे खिलाफ जो नेगेटिव हमारे बारे में ख्यालात हैं चाहे वो अमेरिका के या किसी और म हो सकता है यहादा उस एग्रेसिव पॉस्चिरिंग के साथ हम उसको काफी उसमें कर सकते हैं अभी आप देखें कि यह जो मल्टी लैटरल आई एम एफ का है खालमा आपने भी जिकर किया है मुझे चाहिना तालुकात इनके पॉजिटिव जिनके बारे में काफी बात होती रहती है लेकिन इनके कॉशिन्स वो क्या है और दीगर इंटरनेशनल फैक्टर्स के साथ जब उनको हम लोग मिला कर या एक साथ कंपाउंड करकर देखते हैं तो फिर उसका क्या इंप्लिकेश करूंगी किनके हम लोग comprehensively we'll be talking about the IMF talks with Pakistan अतीक साथ लेकिन फॉर्स सब्टॉपिक only बताईएगा क्या implications है किस चीज की अलामत या किस चीज का caution Pakistan को रखना चाहिए when talking of Pakistan-China ties इसकी deepening बड़े सारे fronts पे नजर आती है लेकिन दीगर international factors इसको कोई change या किसी vulnerability का भी सामना करते हुए दिखते हैं या नहीं बिलकुल इसमें दो चीज बड़ी वाज़े है जैसा के ambassador साब ने निशान देई की कि international relations में with the changing world और जो दुनिया के स्यासी और जोगराफियाई अतबार से हालात हैं उसमें और मशर्क वस्ता का जो भी मामला चल रहा है इसमें हमें अपनी बेर अलगवामी सता पे तालुकात और हमारी जो स्यासी और हमारी अक्तसादी कैफियत इसमें बहुत जादा दोबारा नए अजम से एक ऐसी कुट एक ऐसी पॉजिटिविटी लानी है जिससे दुनिया में एक मैसेज लाओ इन क्लियर जाए कि पाकिस्तान में अब इतनी डिपेंडेंट्स दोसरों के तरफ देखने वाली नहीं रही और पाकिस्तान में खुदकफील होने के नाते इने अपने खारजा पॉलिसी का इ करनवा सकते हैं जिसकी एक बड़ी वाज़ मिसाल है असकरी एंगल से अगर देखा जाए तो जनरल राहिल शरीफ का जाना और उसी तरह से हमने अभी जिस तरह से OIC में और दोसरे ममालिक के लिए वे बातें की हैं और हमारी से अब कहीं पर पहचानी जाने लगी है जो हम प चाइना की जो हमारे रवाबित बढ़ रहे हैं इसकी सिर्फ पॉजिटिविटी को मद्दे नदर रखें और जिस तरह ये रीजिनल गेम चेंजर है बेग साब ने बड़ी वजाहत से एक पूरा मनजर नामा पेश किया और मैं समझता हूं कि इसमें हमें बड़ा महतात होना है इस वक्त हमें अपने नियर रीजिनल पॉलिटिक्स पे तवज्ज़ देनी है ऐसा नहों कि ब्याउन डफेंस देखते हुए शॉट साइटेड यहां पे अपने नजदीक के मामलात से हाथ दो बैटे हैं इस वक्त को के बताईए बेशार अफगानिस्तान की तरफ है अच हमारी बड़ी सैक्रिफाइसेज है हमने अपने लाउ एन ओर्डर उसी वजह से वहालात क्रियेट हो गए आज लाउ एन ओर्डर का ऐसी सिच्वेशन पहुंच गए कैसी नच पे आखड़े हुए कि आपने इंट्रो में जिस तरह का कि यह आई-एम-फ की बीटिंग हमारे ह होती हमारी कोशिश थी मेरजिंग डिरेक्टर इनकी पिछले साल ऑक्टूबर में आई क्या वज़ा है कि जब उनका सेक्टरियट आके यहां नहीं कंड़क्ट कर सकता वाट एक कंट्रास्ट अबिन उनकी अपने इंटी आ गई है और यहां पे टीवी ठी बातें करके गई और फाइन एनफ तो हमारी जब कंसलिटेटिव रोल का हमारा जब पोस्ट प्रोग्राम मॉनिटरिंग की बात आ रही है तो आप इसरार करते हैं कि हम दुबई आएं तो और हमने रद रदल फसाद से जर्बल अदब से यह जाहिर किया कि हमारी लाइन ओर सिच्वेशन इतन सुधार करते हैं कि जी दुबई आ करें मिलो तो अब हम जब अपनी हालात कितना सुधार चुके हैं तो लेट्स गो इंटरनेशनली बी वेरी क्लिर बाओड इट एंड लेट दो पीपल हमारे असल में हमारे लोगों को पहले हमारे इस चीज़ का हसास हो कि हम खुद अपनी काम्याबी के सहरे के लिए फूल चुनें और उसके बाद फिर दुनिया में लोग कहेंगे ये नौशा बड़ा प्यारा है अगर इसका कोई टेकनिकल पहले हुए है जो भी जिकर आया कि हमारे पास छोटे चोटे बायर भी नहीं आते थे और दुबई में बुलाते थे हमारे ताजरों को या IMF इस दफ़ा हमारे पास नहीं आया है तो उसके टेकनिकल चीज़ को समझना बड़ी जरूरी है और आपके नाजरीन के लिए भी कि जितने भी इस किसम के डेलिगेशन आते हैं उनकी ट्रेवल एडवाईजरी के तहद उन्हें मशवरा दिया जाता है सवाली पैदा होता है कि EMLI को क्यों मिल गई इसको कहते हैं Michating the Threats उसके लिए वो अपने पूरी एक बड़ी टीम बेजते हैं उसको मिटीगेट करते हैं खरचा करते हैं उसके बाद उसको क्लेरेंस देते हैं क्या पा जाओ सारी टीम के लिए एतनी एफर्ट्स नहीं करना चाहते कि सारी टीम को यहां भेजे और फिर उसका एक पुलिटिकल सबब भी होता है और वो जो पिछली क्लेरिंस थी वो अपसलीट हो गई है अब उन्होंने अभी के कंडिशन्स की उसके लिए प्राइब आपस जादा मुबालिक के लोग नहीं आ सके क्योंकि उन्हें ट्रेबल एडवाइजरी के तहद उन पर एक अदगन होती है कि वो नहीं आ सकते हैं उसके लिए हम क्या कर सकते हैं बड़ा आसान काम है अतना मुश्किल काम नहीं है जतनी हमने अभी जिकर किया अतिक साब ने भी कि हमने जतनी अचीवमेंट्स की है लाइन आडर को बेतर करने के लिए जाहरा भी काफी और करना है तो उस अचीवमेंट्स को जिस अंदाज में हमें परचार करना चाहिए था वो नहीं कर सकी और टेक्निकली जिस अंदाज में हम उन ममालब को भेज कि अपनी सिक्योटी एडवाईजरी को रिवाईज करना करवाते उस वक्त तक ये चीजें इस तरह चलती रहेंगी और मैं युनाइट नेशन्स में खुद ये असेस्मेंट खुद भी करवाता रहा हू नहीं है ये टेक्निकल नुक्ता अगर पाकिस्तान इस चीज़ को आगे लेके बढ़े जिसमें के कुछ हिदारे आ जाते हैं और खास दूर पर फारन आफिस तो ये मसला इतना बड़ा है नहीं और अब जिस तरह हमारा सलसला आगे चल रहा है मैं समझता हूं कि हम इसको अग्वामी सता पे हमें वो है जाइश है हमारे पास तो हमारे यह तो बैद यह देख रहा हूं कि जो मौझूदा कैफियत है इससे तो स्री नेगेटिव सिगनल जा रहे हैं और मीडिया भी सिलेक्ट कर लेते हैं कि अगर अगर बगी यह हैं क्या है हमारे फॉरें आफिस को करना है क्या हमारे सपीरों को करना है यह individual capacity में मतलब who has to do this at the end of the day it's how we sell to the international crowd where we stand today we are at a crossroad where we have got to be very positive about our country and our economic agenda आपको जड़ा इसका पिसला background में जाना होगा IMF के जो बारा मिटिंग्स हुई है review मिटिंग्स कलाती है जी जी उसमें Pakistan में भी मिटिंग हुई है okay IMF की जो managing director Christine Lagarde आई थी वो इस बार दो यह तीन दिन रही थी उनका flying visit सुबा के शाम का नहीं था she met private sector हम लोग कराची से गए थे बड़े-बड़े industrialist को बलाया था और उन्होंने बड़े comfortably Pakistan के जो चीज़ें अच्छी है को acknowledge की थी उन्होंने सिर्फ दो चीज़ों पर अपना concern दिखाया था जो मैं आज आपसे शेयर कर लूँगा एक उन्होंने कहता है 2018 में onward हमें outflow आप उसके बार में concern था और दूसर उन्होंने debt जो हमारा बड़ा था उसके बार में बड़ाया था उन्होंने corruption की भी बात की लेकिन उन्होंने Pakistan की economy की तारिफ की हमारा जो budget deficit था जो 8.3, 8.4 से हम 4.3 पे ले आई थे उसकी उन्होंने तारिफ करी हमारे results बढ़ने की तारिफ करी हमारी remittances की तारिफ करी हमारे inflation पर जो हमने contain करके single digit चार पे उसकी उन्होंने तारिफ करी तो ये पहले चीज़ यह है कि आईमिप की mission का दुबई में मिटिंग करना कोई ऐसा बम नहीं फट रहा है उनके 12 review में आदे मिटिंग सुनकी इसलामबाद में हुई है और हेल्फिंगर ने हमेशा Pakistan की तारिफ की तारिफ की तो और हेल्फिंगर जो उनका head है उसमें पाकिसान में तारिफ की है दूसरी च उनकी एक requirement है कि आप review कराएंगे और उससे हमें clean chit मिलती है और जो IMF की clean chit होती है वो हमे बैनल अलफपामी डोनर्स एजिंसी के लिए IFC के लिए Asian Abdullant Bank के लिए उनके साथ जो credit lines है उनके साथ हमारे मन्सूवे हैं उनको green chit उनसे मिलती है साथ ही साथ डोनर्स एजिंसी जो है इसमें standard poor and moody's जो है वो भी clean chit के बाद हमारी rating को upgrade करते हैं तो हमारे लिए ये बेतर होता है कि क्योंकि हमारी performance बुरी नहीं है और उनको भी बता चल जाता है कि हम loan repay कर भी सकते हैं तो तीन जगा it will be hard task for our boys to satisfy them और वो हमारे finance minister भी जाएंगे final round में वो बैटके उनको करेंगे कि हमारा current account deficit बड़ा है हमारी exports नहीं बढ़ नहीं बल्के कम हो रही है हमारे reserve जो है 24 से वो बाइस हो गए है और जो उनका target था कि budget deficit को वो कह रहे थे कि 3.8 पे आ जाए वो 3.8 पे मुश्किल हो रहा है हम 4% पे पे contain करें तो बितर है जहां तक सवाल है GDP का हमने 5.3 5.4 बोला है 5.3 हम target करें तो वो मूं से बोल रहा है कि Pakistan असल कर लेगा तो we are not far away तो हमारी position इतनी बुरी नहीं है लेकिन international community को एक positive message देने के लिए green check देने के लिए जरूरी होता ह कि इस review में हम कामयाब हो और उनके positive statement great देने के लिए जान सकूँ है और मैं मुझे खुश हूँ के वक्त ने अजाज़त दी है आप से जान सकूँ how do we do that again जो हम पहले भी कुछ दिर पहले बाद कर चुक करें हैं लेकिन हमारी projection क्यों बुरी है exactly हमें तमाम इन खदोखाल को सामने लेके और इसकी projection करने की जरूरत है हमें basically ठीक है हमारे पास debt to iska deficit budget deficit 2.4 first half में चला गया है और जाहर है हम बहुत close जा रहे हैं उसके 4.8 के जबके तो ये जो figures हैं तो अपनी जगाँ पर लेकिन अगर हम अपनी आप branding अपनी जो है जो हमारा brand अलिडी मौजूद है उसको अगर हम सही मानों में उसके diplomatic platform से अगर हम उसको आगे बढ़ा सके और फिर सबसे बड़ी बात है national issues के उपर कोई politics ना हो हमने बहुत दफाए प्लाटफॉर्म से बोली है अतीक साब आपका क्या इसमें व्यूद होगा मैं बिलकुल मुतफिक हूँ देखें बेर अखवानी सतर पे brand marketing हर चीज़ की की जाए जिस तरह से आपकी international relations है foreign policies है हमारे education sector में improvement आए हमारे CPAC से जो भी industrial benefits हैं उसका भी हम FDI पे लोगों को मतवज़ करें हम Middle East के अपने brother ममालिक में जाए हम उन्हें offers करें उनके हां से लोग आए हैं यहां पे सनतें लगाए हमारे large scale manufacturing में इतना बड़ा gap है I mean production जो है उसका output बिलकुल उसको कोई नहीं address कर रहा कि वो क्यों सपर कर रहा है बिलकुल उसके cost of doing business पे उनके reference के issue उनके भी मसायल है I mean electricity energy sector में जो power का जो restructuring reforms आ जाएंगी you are talking about something which is all on the blueprint there are all plans there discussions होती है आप चाटर आप economy एक साइन कर दें तमाम सियसी जमाते एक चाटर आप economy साइन कर दें जो long term हो कोई हुकुमत आए कोई जाए सब्सक्राइब करें इसको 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 रखेंगे क्या नहीं रखेंगे that is again debatable Mr. Merchant will you agree charter of economy हमारा की solution है मैं आपकी तरफा दें सब्सक्राइब आप बना भी लें तो बात बड़ी simple सी है कि unless everyone is on one page we will never be able to succeed अगर आप Pakistan first और brand Pakistan देखें दुनिया में यह होता है कि आप अपनी जो अच्छी चीजे आपके मुल्क में होती हैं आप उसे ज्यादा से ज्यादा उसको दिखाते हैं unfortunately हमारे साथ हमारे साथ हमारे साथ हमारे साथ हमारे कोई चोटा सा इंस्देंट तो सारा मेडिया सिर्फ उसी बर डिस्कार रहा होता है जो अच्छी चीज होती है वो तो कहीं दबी जाती है So you see you have to change the tactic we have to promote Pakistan we have to sell Pakistan not in that way but brand Pakistan brand Pakistan Pakistan और आप करा है, आप आप डिसक्स कर लीजे और सेटल कर लीजे कि ये इंडस्ट्रियलाइजेशन की पॉलसी है, इस पे हमने नहीं करना, अगर चाइना आ रहा है, तो जी चाइना के साथ 50% के पार्टनर्स हम भी होंगे, हम भी होंगे, अगर वो टैक्स नहीं दे रहा है, तो चाइना हमारा बहुत अच्छा दोस्त है, हमें हँप करता है हमारे मुश्किल टाइमस पर, लेकिन हम भी बहुत अच्छा रिपे कर देते हैं, अगर हम ये चीजें करते रहे तो ये रिपेमेंट है, और ये बाइलैटरल गुड के लिए हैं, ऐसा नहीं है कि हम इस प्रोज कि अब वक्त आ गया है कि हम काबले तरकीद न रहें, काबले तकलीद हो जाएं। And this is the time now, कि हम यह सारी स्यासी रस्ताकशी और इन चीजों से अपनी सतें बलंद करते हुए, we should be giving a very clear image of our economic agenda. और हमार economic agenda का जब clear image जाएगा, तो you see the investors will come, आपके FDI improve होती है, आपका repatriation of wealth होगा, जो outflow हुआ आपके capital की flight, वो reverse gear में वापस आएंगी, आना शुरू हो जाएंगी. I mean, the first that the silver lining is there, I don't see why an investor will shy away. Investor को तो पैसे पे पैसे की सत्राइब… और इस वक्त जो time से हम गुजर रहे हैं वो इतना crucial और इतना important है कि opportunities are out of adversity. I will have to interrupt, क्योंके वक्त की खिलत है, हमें इस point पर रोकना होगा, यह discussion कैसा लगा, अपना feedback हमारे social media handles पर बताइएगा. Very grateful to all our panelists, Dr. Mirza Aikhti Aarbek, Mr. Zishan Merchant, Ambassador Jameel Ahmed and Mr. Ratik Siddiqui. हमने जो बात की, conclusively सिर्फ यही कहना काफी होगा, कि खुद कफील होना, हमारे तमाम domestic missile का one phrased solution है. लहादा इस जानब जाया जाए और जितने भी national या कौमी issues हैं, interests के हवाले से, उनकी उपर किसी तरह की सियासत की कोई गुझाईश नहीं है, लहादा इसकी उपर हमें consensus develop करने की जरूरत है. Domestic industries को thrive करने के लिए वही edges दिये जाएं, जो के international हम लोग investors को देते हैं, क्योंकि इसके बाद ये बाद incomplete रह जाएगी, जब हम लोग internationally और domestically किसी भी तरह की तफरीक रखेंगे in terms of our incentives. Program देखने का शुक्री, Allah आफिस.